नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल Digital Charcha पर। आज हम आपको बताने जा रहे हैं किस तरह से आप YouTube पर बिना अपने खुद के वीडियो बनाए दूसरों के वीडियो से भी पैसा कमा सकते हैं। दोस्तों, हम आपको बताएंगे किस तरह से YouTube का एक फीचर है, किस तरह से आप दूसरों के videos एक्सेस कर सकते हैं जो फ्रीली अवेलेबल हैं। उन videos को आप अपने चैनल पर डाल करके उसे मोनेटाइज भी कर सकते हैं और उसके ज़रिए पैसे भी कमा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं इसके बारे में। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो आप यहाँ लाल बटन पे क्लिक करके सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, ताकि आप हमारे कोई भी videos जैसे कि किसी Mobile की स्पेसिफिकेशन या Mobile का कंपैरिजन हो गया, या फिर YouTube se paise kaise kamaye जाते हैं, या डिजिटल मार्केटिंग या डिजिटल न्यूज़ या डिजिटल कंटेंट को मिस ना करें। दोस्तों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है और आप हमारे चैनल को एक बार सब्सक्राइब जब कर लेंगे तो आप हमारे सारे videos के अलर्ट्स पा सकते हैं सबसे पहले। तो चलिए दोस्तों, आगे बढ़ते हैं और जानते हैं किस तरह से फ्री में पैसे कमाए जाते हैं। दोस्तों, उसके लिए आपको सबसे पहले www.youtube.com पे जाना है। हमारे YouTube पे हम जाएंगे और जो भी आपका चैनल अकाउंट है, जैसे हमारा यहाँ चैनल अकाउंट Digital Charcha का है, उससे आपको साइन अप करना है। दोस्तों, अब आप सर्च करेंगे कुछ videos के बारे में जो कि काफ़ी फेमस हो सकती है और जिन्हें आप अपने चैनल पे शेयर भी करें और लोगों का इंटरेस्ट भी हो। हम यहाँ पर एग्जाम्पल लेते हैं स्टंट्स का। Bike stunts, car stunts, overall physical stunts बहुत ज़्यादा फेमस हैं और काफ़ी ऑडियंस उसे देखना पसंद करती है और ये एक पॉपुलर फील्ड भी है। तो आइए चलिए देखते हैं स्टंट्स के बारे में। आपको अपने सर्च बार में टाइप करना है स्टंट्स, STUNTS। जैसे ही आप स्टंट्स टाइप करेंगे, यहाँ पे बहुत सारे स्टंट videos आप देख पा रहे हैं। ये वीडियो नौ महीने पुराना है, इस पर कुछ तैंतीस लाख के आसपास व्यूज़ हैं। ये जो वीडियो आप देख रहे हैं, ये वीडियो, ये बंदा उल्टा लटका हुआ है पहाड़ के ऊपर, ये वीडियो है पाँच महीने पुराना और इस पर लगभग तीन लाख व्यूज़ हैं। नीचे वाले वीडियो पे इस बंदे ने अपने ऊपर से कार निकलवा ली और इसके ऊपर पंद्रह लाख व्यूज़ हैं। तो दोस्तों, ये सारे वीडियो जो आते हैं, जब आप किसी भी एक वीडियो को खोल के चेक करेंगे, जैसे मान लीजिए हमने ये वीडियो चेक करा, तो हम जब इस वीडियो में जाएंगे और इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन चेक करेंगे तो यहाँ पे जो YouTube चैनल क्रिएटर होता है वो एक स्टैंडर्ड लाइसेंस लगा देता है YouTube का, ताकि कोई भी इसे रीयूज़ नहीं कर पाए, मतलब कोई और बंदा इस चैनल के वीडियो को यूज़ ना कर पाए। पर दोस्तों, बहुत से videos होते हैं जो फ्री में अवेलेबल होते हैं और जो रीयूज़ के लिए भी अवेलेबल होते हैं, जिनमें आप मॉडिफिकेशन भी कर सकते हैं और आप उनके थ्रू अपने चैनल से मोनेटाइजेशन भी कर सकते हैं। तो जानते हैं दोस्तों ऐसे ही कुछ वीडियो के बारे में और कैसे इन्हें सर्च करना है, किस तरह से अपने चैनल पे शेयर करना है। दोस्तों, आप यहाँ पे ऊपर एक फ़िल्टर का मार्क देख पा रहे हैं, आपको इस फिल्टर के मार्क के ऊपर क्लिक करना है।
यहाँ पे जब आप क्लिक करेंगे, आप जैसे ही यहाँ क्लिक करते हैं आपको बहुत सारे ऑप्शन दिख रहे हैं। अपलोड डेट से आप फिल्टर कर सकते हैं कंटेंट को, आप टाइप से फिल्टर कर सकते हैं, ड्यूरेशन से, कंटेंट के फीचर्स क्या क्या हैं, 4K video है, HD है, सबटाइटल है, 3D है, क्रिएटिव कॉमन है, लाइव है, परचेज है, 360 है। इससे आप फिल्टर कर सकते हैं। आप सॉर्ट कर सकते हैं रिलेवेंसी से, अपलोड डेट से, व्यू काउंट से और रेटिंग से। तो दोस्तों हमें जब फ्री कंटेंट देखना है तो हमें यहाँ पे सेलेक्ट करना है क्रिएटिव कॉमन। क्रिएटिव कॉमन एक ऐसा फीचर है जिससे आप क्रिएटिव कॉमन लाइसेंस के videos देख पाएंगे और वो सारे videos फ्री में अवेलेबल होते हैं रीयूज़ के लिए। क्रिएटिव कॉमन सेलेक्ट करने के बाद में दोस्तों हम सर्च करेंगे व्यू काउंट से भी। व्यू काउंट में वो आपको सबसे ज़्यादा व्यू वाले videos बताएगा। जैसा कि आप देख रहे हैं ये BF वर्सेस GF एक चैनल है। इसने दो महीने पहले एक video डाला था और इस video पे 18 लाख व्यूज़ हैं। तो आइए दोस्तों इसी video से हम टेस्ट करते हैं। इस video का नाम है अमेजिंग फ्लोटिंग स्टंट। जैसे ही आप इसको एक नए टैब में खोलेंगे और आप डिस्क्रिप्शन में जाएंगे इस video के, तो आप चेक कर सकते हैं ये जो video है, ये video का लाइसेंस जो है वो क्रिएटिव कॉमन एट्रीब्यूशन लाइसेंस है और रीयूज़ के लिए अलाउड है अदर यूट्यूबर कम्युनिटी के लिए। तो दोस्तों इस video को हम अपने चैनल पे शेयर कर सकते हैं और वहाँ से इस video को हम मोनेटाइज भी कर सकते हैं। आइए जानते हैं कैसे करना है ये। सबसे पहले दोस्तों आप अपने चैनल पे जाएंगे, चैनल के राइट साइड में क्लिक करके क्रिएटर स्टूडियो पे जाएंगे। जब आप क्रिएटर स्टूडियो पे पहुंच गए हैं उसके बाद में आपको यहाँ एक क्रिएट का ऑप्शन दिख रहा है सबसे नीचे लेफ्ट साइड में। आप क्रिएट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। जैसे ही आप क्रिएट के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं आपको तीन ऑप्शन मिलते हैं, audio library, music policies and video editor. Friends अब आपको यहाँ video एडिटर के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही हम इसके ऊपर क्लिक करते हैं यहाँ पे हमारा video एडिटर ऑप्शन आ जाता है। अब फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कुछ आइकन बने आ रहे हैं आपके पास में। हम आइकन सेलेक्ट करेंगे CC का। CC का जो आइकन है ये क्रिएटिव कॉमन videos दिखाता है। तो फ्रेंड्स सेम तरीके से हम एग्जांपल लेते हैं इस video, ऊपर वाले video best of ghost rider का। जब हम इसको एक नए टैब में खोलेंगे और आप चेक करेंगे तो इसके डिस्क्रिप्शन में भी आपको डिटेल मिलेंगी कि ये video भी creative common right attribution licence रखता है अपने साथ में और ये रीयूज़ के लिए अलाउ करता है आपको। तो फ्रेंड्स जैसे हम एग्जांपल लेते हैं कि अगर ये video हमें हमारे चैनल पे शेयर करना है तो हम किस तरह से करेंगे और किस तरह से इसको मोनेटाइज कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स हम वापस अपने चैनल पे आएंगे, हम इस video का टाइटल जो है वो कॉपी कर लेंगे और हमारे चैनल के एडिटर के अंदर इसको टाइप करके सर्च कर लेंगे।
फ्रेंड, जैसे ही हम ये टाइटल सर्च करते हैं तो हमारे पास में फर्स्ट रिजल्ट सेम वीडियो का आ रहा है। अब इस वीडियो को हम कैसे यूज़ करें, अपने चैनल पे कैसे शेयर करें। एक तरीका तो होता है दोस्तों कि आप इस वीडियो को डाउनलोड करो और वापस से अपने चैनल पे अपलोड करो, पर ये दो बार आपके नेट डेटा की बैंडविड्थ यूज़ करेगा। उसकी जगह फ्रेंड्स आप सीधे YouTube के माय एडिटर के अंदर जा करके इस वीडियो को ड्रैग कर सकते हैं, ड्रैग वीडियो here पे। जैसे ही आप इसको ड्रैग करते हैं ये वीडियो बफर हो जाता है आपके चैनल के वीडियो एडिटर पे और आपको कुछ फिल्टर्स, कुछ फिक्सिंग, कुछ टेक्स्ट ऐड करने का ऑप्शन, कुछ ऑडियो ऐड करने का ऑप्शन, ऑडियो के वॉल्यूम, बास, ट्रबल, सारी चीज़ें चेंज करने का ऑप्शन भी देता है। आप इसको चेंजेस अगर करना चाहें तो कर सकते हैं। चेंज करके आप इसको, अगर आपको चेंजेस करना चाहें तो चेंज आप अपने हिसाब से कर सकते हैं, कुछ एडिट कर सकते हैं। और उसके बाद में फाइनली जब आप इस वीडियो को अपलोड करना चाहें तो आप यहाँ राइट साइड पे क्रिएट वीडियो के ऑप्शन पे क्लिक कर दें। जैसे ही आप यहाँ क्लिक करेंगे ये आपका वीडियो बन चुका है आपके चैनल के लिए। अब आपने क्लिक करा, अब ये वीडियो प्रोसेस हो जाएगा कुछ मिनट के अंदर और डिजिटल चर्चा के चैनल पे शेयर हो चुका होगा। हम आपको कुछ सेकंड में दिखाते हैं किस तरह से ये प्रोसेस होगा। तो फ्रेंड्स, जैसा हमने आपको बताया था कुछ सेकंड के अंदर ये वीडियो प्रोसेस हो जाएगा। अब आप देख पा रहे हैं ये वीडियो प्रोसेस हो चुका है और ये वीडियो मेरे चैनल पे डिजिटल चर्चा पे एज माय वीडियो आ गया है और यहाँ पे प्ले हो गया है। फ्रेंड्स, अब इस वीडियो को मैं नॉर्मल वीडियो की तरह एडिट कर सकता हूँ, इसका डिस्क्रिप्शन ऐड कर सकता हूँ, इसमें टैग्स इंक्लूड कर सकता हूँ। आइए देखते हैं हम कैसे करना है ये। फ्रेंड्स, मैं वीडियो एडिटर पे गया। वीडियो एडिटर पे जाने के बाद में मैंने यहाँ एडिट बटन पे क्लिक करा। अब मैं इस वीडियो का नाम कर सकता हूँ बेस्ट, मैं यहाँ पे ऐड कर देता हूँ अपना description, best ever got right ghost rider best ever bike stunts. And इसके बाद मैं एडिट करने के बाद में मैं यहाँ पे अपने डिस्क्रिप्शन भी ऐड कर, अपने टैग्स ऐड कर सकता हूँ, जैसे कि stunts, bike stunts, best ever stunt, bike stunt in 2016 है अभी तो 2016 ऐड कर देता हूँ। तो फ्रेंड्स, इस तरह से मैं एडिटिंग कर सकता हूँ और सेव कर सकता हूँ अपने चेंजेस को। और यहाँ पे मोनेटाइजेशन का जो ऑप्शन है वहाँ जा कर के मैं मोनेटाइजेशन भी स्टार्ट कर सकता हूँ और इस वीडियो के थ्रू पैसे कमा सकता हूँ। जैसे कि आप यहाँ देख रहे हैं, ये यहाँ पे मैं मोनेटाइजेशन को स्टार्ट कर देता हूँ और मैं ये यूआरएल को कॉपी करके मैं इस यूआरएल को सर्च कर लेता हूँ। अब आप देख सकते हैं मेरे वीडियो का जो टाइटल है, डिटेल है, वो चेंज हो गई है।
या जैसे मैं मान लो अभी वापस टाइटल चेंज करता हूँ, बेस्ट बाइक स्टंट ही कर देता हूँ इसको, और यहाँ से सेव करता हूँ तो ये चेंजेस यहाँ मेरे चैनल पे डिस्प्ले हो जाएंगे। अब आप देख पा रहे हैं ये बेस्ट बाइक स्टंट्स यहाँ पे आ गया है, साथ में मेरे वीडियो पे मोनेटाइजेशन भी स्टार्ट हो गया है। तो फ्रेंड्स, इतना आसान है बिना खुद का वीडियो बनाए दूसरों के वीडियो शेयर करके YouTube से पैसे कमाना। अगर आपको ये वीडियो इंटरेस्टिंग लगा है तो आप हमारे वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिए, कमेंट करिए, आप अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए ताकि वो भी इस तरह से पैसे कमा सकें। और साथ में आप हमारे से नीचे अगर कोई क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में लिख करके पूछ सकते हैं। फ्रेंड्स, ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को यहाँ सब्सक्राइब के बटन पर दबा करके सब्सक्राइब ज़रूर करिए।